आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हेलो गाइस, इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे जो कि बेस्ड है refractive index of material पे। क्वेश्चन में क्या बोला है, if the refractive index of glass with respect to air is three by two, what is the refractive index of air with respect to glass. ठीक है, तो हमें एयर का refractive index पूछा है विद रिस्पेक्ट टू glass. तो देखो, पहले हम समझते हैं refractive index की डेफिनेशन क्या होती है। ठीक है, तो एन जो होता है यानी refractive index, वो क्या होता है, C अपॉन वी। सी क्या है यहाँ, velocity of light in vacuum. ठीक है, जनरली एयर भी बोल सकते हैं velocity of light, light in air, क्योंकि एयर और वैक्यूम में अप्रॉक्सीमेटली सेम होती है लाइट की स्पीड। ठीक है, तो एयर और वैक्यूम इंटरचेंजेबली यूज कर लेते हैं। तो एन होता है ratio of velocity of light in vacuum upon velocity of light in that medium. समझ गए, तो ये होता है refractive index. अगर इसे थोड़ा और अच्छे तरीके से लिखें, जैसे मैंने यहाँ वी एम लिख दिया, तो ये साफ-साफ पता चल रहा है कि ये है वेलोसिटी इन मीडियम। तो ऐसे ही यहाँ भी अगर हम किसी सबस्क्रिप्ट का यूज़ कर लें, कोई नोटेशन यूज़ कर लें, तो हमें इन-, मतलब देख के ही पता चल जाएगा कि ये क्या लिखा है। तो हम इसे इस तरह से भी लिखते हैं, वेलोसिटी मतलब refractive index of medium with respect to vacuum. ठीक है, यहाँ वी से डिनोट कर रहा हूँ, ए से भी डिनोट कर सक-, कर सकते हैं, मतलब एयर बोला है तो ए से डिनोट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये होता है हमारा absolute refractive index of medium. Medium का refractive index with respect to air क्या हो जाएगा, velocity of light in air upon velocity of light in that medium. ठीक है, यहाँ तक समझ आया। ये भी समझ आ गया होगा कि जो ए है वो ऊपर लिखते हैं और जो यहाँ चीज़ आती है वो नीचे लिखते हैं। ठीक है, अब हमें क्या दे रखा है, ये एन जो है, एन हमें दे रखा है थ्री बाई टू, है ना, refractive index of glass यानी मीडियम। अगर इसे और सही से लिखें तो यहाँ refractive index of glass with respect to air क्या हो जाएगा, velocity of light in vacuum upon velocity of light in glass. तो ये हमें क्या दे रखा है, थ्री बाई टू। ठीक है, और हमें फाइंड क्या करना है, refractive index of air with respect to glass. तो मतलब इसे कुछ हम ऐसे लिखेंगे, refractive index of air with respect to glass. और ये लिखेंगे कैसे, देखो glass में वेलोसिटी लाइट की यानी वी जी अपॉन एयर में वेलोसिटी यानी सी, है ना। तो वी जी बाई सी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कुछ, one upon C by V G, है ना। तो सी बाई वी जी हमारा एक्चुअल में क्या है, थ्री बाई टू। तो यहाँ हम क्या कर सकते हैं, one upon.
One upon three by two. तो ये हमारा टू ऊपर चला जाएगा, तो हमारा refractive index of air with respect to glass क्या हो जाएगा, टू बाय थ्री। तो हमारा इसमें से इन चारों में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ इज करेक्ट। ठीक है, thank you guys for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।